बड़ी खबर Barwani से सामने आ रही है, जहां पर बाजार में लॉकडाउन का पहला दिन काफी ज्यादा सफल रहा है। दुकानें पूर्ण रूप से बंद दिखाई दी हैं, सिर्फ आवश्यक दुकानें खुली हुई हैं। आपको बता दें, प्रशासन पूरी तरह सख्ती बरत रहा है। बेवजह घूम रहे लोगों को घूमने से रोक रहे हैं और मास्क ना लगाने वालों और फालतू घूमने वालों को रंजीत क्लब ने बनी हुई अस्थायी जेल में बंद कर दिया गया है। आपको बता दें, आवश्यक जरूरी चीजें जो भी हैं वो मेडिकल, सब्जी बाजार एवं दूध डेयरी की दुकानें खुली हुई नजर आ रही हैं, जो कि आवश्यक हैं और इनका खुलना एकदम अन्य लोगों के लिए भी ज़रूरी होता है। तो ये दुकानें जो हैं, तमाम दुकानें खुली हुई हैं, बाकी की अन्य दुकानें बंद हैं। सामान लेने के लिए व्यक्ति घर से बाहर आते जाते दिखाई दे रहे हैं। सभी सही तरह से लॉकडाउन का पालन करते हुए भी नजर आ रहे हैं। Dhanora में दिखा लॉकडाउन का असर। Madhyapardesh में कोरोना मरीजों की संख्या लगातार बढ़ती जा रही है, जिसके चलते दो दिन का पूर्ण लॉकडाउन लगाने का फैसला लिया गया और वहीं मुख्यमंत्री व कलेक्टर के इस आह्वान का जनता ने भी भरपूर सहयोग किया है, जिसका असर लॉकडाउन के पहले दिन देखने को मिला, जिसमें Dhanora Chachriya ग्राम की सभी दुकानें बंद थीं। सिर्फ मेडिकल स्टोर्स को छोड़कर वहीं ग्रामीण भी बिना वजह अपने घर से बाहर घूमते हुए नजर नहीं आए। गिने चुने वाहनों की आवाजाही चालू रही। आपको बता दें कि Barwani जिले में लगातार 100 से ज्यादा कोरोना पॉजिटिव मरीज निकलकर सामने आ रहे थे। हमारे चैनल के माध्यम से हम आपसे आग्रह कर रहे हैं कि आप सभी दो गज की दूरी का पालन करें और मास्क अवश्य लगाएं। हमें कोरोना पर जीत हासिल करनी है। आप सभी बिना वजह घर से बाहर न निकलें। कि Dhanora में भी लॉकडाउन का असर दिखा है। Madhyapardesh में कोरोना मरीजों की संख्या लगातार बढ़ती जा रही है, जिसके चलते दो दिन का पूर्ण लॉकडाउन लेने का फैसला लिया गया। वहीं मुख्यमंत्री व कलेक्टर के इस आह्वान का जनता ने भी भरपूर सहयोग किया, जिसका असर लॉकडाउन के पहले दिन देखने को मिला, जिसमें ग्राम की सभी दुकानें बंद थी, सिर्फ मेडिकल स्टोर्स को छोड़कर। वहीं ग्रामीण भी बिना वजह अपने घर से बाहर घूमते हुए नजर नहीं आए। गिने चुने वाहनों की आवाजाही चालू रही। वहीं अगली खबर Pati से सामने आ रही है। Pati में भी लॉकडाउन का असर दिखाई दिया है। कोरोना वायरस की दूसरी लहर के बढ़ते संक्रमण को नियंत्रित करने के लिए उद्देश्य से शनिवार को जिला प्रशासन के आदेश पर लॉकडाउन लगाया गया है। Pati नगर में शनिवार को लॉकडाउन का खासा असर देखने को मिला। आवश्यक सेवाओं को छोड़कर दूसरी सभी तरह की दुकानें बंद रहीं। मेडिकल, दूध, डेयरी व अन्य आवश्यक दुकानें सुबह छह बजे से दस बजे तक खुली रहीं व दस बजे के बाद मुख्य बाजारों में पुलिस व राजस्व की टीम पहुंची, जहां पर प्रशासन ने फल, सब्जी व दूध की दुकान को बंद करा दिया गया। वहीं सड़कों पर सामान्य दिनों की तरह गाड़ियों का आवागमन नहीं दिखाई दिया। पुलिस सड़कों पर बिना मतलब के निकले बाइक सवारों को रोककर पूछताछ करती हुई नजर आई। दो दिवसीय लॉकडाउन के पहले ही दिन लॉकडाउन का पूर्ण रूप से पालन किया गया है।